हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Your education guide में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं आपके लिए बेस्ट इन्वेस्टमेंट प्लान की जानकारियाँ लेकर आती हूँ। आज भी मैं आपके लिए एक ऐसी ही जानकारी लेकर आई हूँ। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी term insurance लेने से पहले आपको किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट की वीडियो इस चैनल पर लेकर आती रहती हूँ। अगर आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको मेरे चैनल पर डाली गई वीडियो के अपडेट मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज की इस वीडियो में मैं टर्म प्लान इंश्योरेंस के बारे में बताऊंगी, वो कौन सी बातें हैं जो हमें ध्यान रखनी चाहिए। जीवन बीमा लेने के समय सबसे आसान तरीका होता है term insurance लेने का। इसमें बीमा लेने वाला जो व्यक्ति है एक निश्चित समय तक प्रीमियम का भुगतान करता रहता है। अगर निश्चित अवधि के दौरान बीमा धारक की मृत्यु हो जाती है, सम इंश्योर्ड यानी कि एक लमसम अमाउंट उसके परिवार या फिर उसके नॉमिनी को दे दिया जाता है। टर्म प्लान में हर साल मामूली प्रीमियम देने के बाद आपको कुछ स्पेशल सालों के लिए कवर भी उपलब्ध कराया जाता है। आमतौर पर टर्म पॉलिसी 10 साल, 15 साल, 20 साल, 25 साल या फिर 30 सालों के लिए ली जाती है। चलिए अब जानते हैं term insurance खरीदने से पहले आपको किन किन बातों पर गौर करना चाहिए। सबसे पहली बात है मिनिमम कवर। न्यूनतम कवर के लिए एक व्यक्ति की ज़रूरत दूसरे व्यक्ति से अलग हो सकती है, लेकिन ये कह सकते हैं कि एक कमाने वाले सदस्य के पास उसकी वार्षिक इनकम का कम से कम 10 गुना बीमा होना चाहिए। साथ ही ये भी सलाह दी जाती है कि आप अपनी इनकम में वृद्धि के लिए कवर भी बढ़ा दें और इसके लिए अतिरिक्त term insurance भी खरीद लें। दूसरी बात मैटर करती है term insurance plan का प्रीमियम। term insurance plan का प्रीमियम तीन फैक्टर पर निर्भर करता है, आपकी उम्र, कवरेज अमाउंट और उसका टर्म। एक ही उम्र, अवधि और जीवन कवर के लिए प्रीमियम राशि बीमाकर्ता से बीमाकर्ता के लिए अलग-अलग होती है, इसलिए term insurance खरीदने से पहले ऑनलाइन इसकी तुलना भी कर लेनी चाहिए। उसके बाद ही आप इस term insurance पॉलिसी को खरीद सकते हैं। चलिए मैं बताती हूँ कि term insurance कितनी तरह के होते हैं। उम्र बढ़ने के साथ व्यक्ति की बीमा की ज़रूरतें भी बढ़ जाती हैं। कुछ बीमा कंपनियां ऐसी योजनाओं की पेशकश करती हैं जो बीमा राशि में वृद्धि या फिर कमी के साथ आती हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है नॉमिनी यानी कि नामांकन। उसके बाद आप ध्यान रखिए नॉमिनी का यानी कि नामांकन। ये term insurance में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। ये सुनिश्चित करने के लिए कि बीमा की इनकम आपकी मृत्यु के बाद किसके नाम का उल्लेख आपने किया है उसको मिलती है, इसलिए आपको बीमा खरीदते समय नॉमिनी का डिटेल जरूर भरना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये था एक छोटा सा वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि term insurance plan खरीदने से पहले आपको किन चार बातों का ध्यान रखना चाहिए। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक कर दीजिए, शेयर करिए और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.